Hello guys, welcome back to the playlist of computer system security. और आज के इस वीडियो में हम दो ऐसे टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका जो है आप हमेशा यूज़ करते हैं जब भी आप किसी भी ब्राउज़र का यूज़ करते हैं, जब भी आप कोई भी गूगल पे या फिर किसी भी वेब ब्राउज़र के अंदर कोई भी आइटम सर्च करते हैं तो उसके अंदर जो है कुछ रियल लाइफ एप्लीकेशंस यूज़ होती हैं जिनका जो है cookie और frame burtsing, ये दो जो टॉपिक है आज हम डिस्कस करेंगे, इससे रिलेटेड वो टॉपिक होते हैं। So let's start with the definition कि what is cookie. Cookies basically होती क्या है, तो मैं आपको बता दूं ये जो नॉर्मल हम cookie खाते हैं, बिस्किट खाते हैं, वो नहीं है। ये हमारे डिजिटल कंप्यूटिंग के अंदर जब भी हम वेब ब्राउजिंग पे कुछ भी सर्च करते हैं किसी भी ब्राउजर पे, चाहे वो गूगल हो, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट एज हो, या फिर जो भी ब्राउजर आप यूज़ करते हैं आपके फ़ोन में, आपके डिजिटल डिवाइसेस में, उसके अंदर जो है cookie जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा होता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेंट होता है जिसका आप बार-बार यूज़ करते हैं। और आज की ये वीडियो देखने के बाद आप समझ पाएंगे कि बेसिकली जो आप यूज़ करते हैं ब्राउजिंग करते समय, जिसको मैं यहाँ पे cookie प्रोनाउंस कर रहा हूँ, वो बेसिकली काम कैसे करती है और बेसिकली होती क्या है। तो जो हमारी HTTP cookie होती है, इसको जो हम कई नेम से प्रोनाउंस करते हैं, जैसे कि web cookie, internet cookie, browser cookie, या फिर कई बार जो हम सिंपली इसे cookie के नेम से भी जो प्रोनाउंस करते हैं। अब ये जितनी भी एब्रीवेशन है cookie की, ये cookie बेसिकली होता क्या है, cookie जो है हमारा स्मॉल पीस ऑफ डेटा होता है जो कि सेंड किया जाता है वेबसाइट के थ्रू और स्टोर किया जाता है यूजर के कंप्यूटर पे, जिस भी वेब ब्राउजर का यूजर जो है यूज कर रहा है ब्राउजिंग करते समय। तो बेसिकली ये जो है एक स्मॉल पीस ऑफ डेटा होता है जो कि वेबसाइट सेंड करती है किसको, यूजर के कंप्यूटर पे। अब यूजर के कंप्यूटर पे सेंड होने का मतलब है जिस भी ब्राउजर का वो यूज करता है ब्राउजिंग करते समय, सर्च करते समय, वहां पे जो है वो डेटा पैकेट जो है या वो स्मॉल पीस ऑफ डेटा जो है वो स्टोर होता है। अब cookies को जो है इसलिए डिजाइन किया गया था ताकि जो भी हमारी रिमेंबरफुल स्टेटफुल इंफॉर्मेशंस होती हैं वेबसाइट के अंदर, उनको वो स्टोर कर सके वेबसाइट्स के अंदर। अब इसका एग्जाम्पल क्या है, आप सभी ने शॉपिंग की होगी फ्लिपकार्ट से, अमेजोन से, वहाँ पे जो है जो भी आप आइटम ऐड टू कार्ट करते हैं, वो ऐड टू कार्ट करने का मीनिंग क्या है कि वो एक कार्ट नाम का एक स्पेसिफिक स्टोर है जहाँ पे आपके आइटम स्टोर हो चुके हैं, बट आपने अभी उनको बाय नहीं किया है, खरीदा नहीं है। आपने उस टाइम तो ऐड टू कार्ट कर दिया उन आइटम्स को शॉपिंग वेबसाइट पे, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो चाहे वो अमेजोन हो, बट नेक्स्ट टाइम जब भी आप विजिट करते हैं तो आप देखेंगे जितने भी आइटम उस कार्ट के अंदर आपने प्रीवियसली स्टोर किए थे वही जो है एज इट इज़ आपके अवेलेबल है। आपने एक बार जब वेबसाइट को विजिट कर लिया, वेबसाइट को क्लोज कर दिया, तो उसके बाद जो हमारी जनरल नॉलेज है वो ये कहती है कि जब हमने वेबसाइट को बंद कर दिया तो जो भी उसके अंदर हमारा डेटा है ऑनलाइन वो हट जाना चाहिए, डिलीट हो जाना चाहिए।
बट शॉपिंग कार्ट के अंदर जो है, जो भी हम शॉपिंग करते हैं वेबसाइट्स के अंदर, उसके अंदर शॉपिंग कार्ट जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है कॉन्सेप्ट है, जहाँ पे आप अपने आइटम्स को स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आप उस शॉपिंग कार्ट वाले सेक्शन पे जाएंगे तो वहां पे आपको same number of item, same number of items जो है आपके वहां पे वो मिलेंगे उस कार्ट के अंदर because of cookies. Cookies क्या करता है, अब ये आपकी स्टेटफुल इन्फॉर्मेशन है, यूजफुल इन्फॉर्मेशन है, उसको इसने स्टोर कर दिया कार्ट के अंदर। इसके और भी अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। जब भी हम कुछ ब्राउज करते हैं, हमारी ब्राउजिंग एक्टिविटी जो होती है, जब भी हम किसी बटन्स को क्लिक करते हैं, लॉगिन करते हैं या फिर कुछ पेजेस को रिकॉर्ड करते हैं, बार-बार विजिट करते हैं, तो हमें क्या होता है, एक रिमेंबरफुल आइडिया मिल जाता है। आपने देखा होगा जब भी मैं गूगल पे कुछ सर्च करता हूँ तो उससे रिलेटेड आइटम्स तो मुझे मिलते ही है, साथ में मुझे एक लिंक भी जनरेटेड मिलता है ऑप्शंस के अंदर कि आपने इस पेज को पहले विजिट किया हुआ है। तो गूगल को पता कहाँ से चला, वो पता चला हमारे वेब ब्राउजर के अंदर जो cookie सेव है उसकी हेल्प से। इसके अंदर जो है कुछ आर्बिट्रेरी पीसीस ऑफ इंफॉर्मेशन भी सेव होती है, जैसे कि जब भी आपने सपोज कोई गूगल फॉर्म फिल किया या कोई भी फॉर्म फिल किया वेब ब्राउजर पे या फिर किसी भी इंटरनेट ब्राउजर पे, तो आपने देखा होगा आपके जो नेम्स के सेक्शंस होते हैं, एड्रेसेस के, पासवर्ड के, क्रेडिट कार्ड के, नंबर्स के, इन सभी के जो सेक्शंस है वो ऑटोफिल का ऑप्शन आता है। वो ऑटोफिल के अंदर जो डेटा होता है वो कहाँ पे सेव होता है, वो हमारा cookies की फॉर्म में सेव होता है। यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि cookies का पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। बेसिकली इसका स्मॉल सी डेफिनेशन यही है, it is a small piece of data sent from a website and stored on the user computer. ये छोटी सी इसकी डेफिनेशन है, बट इसकी वर्किंग को समझाने के लिए मैंने आपका थोड़ा कॉन्सेप्ट इलेबोरेट किया है। और अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है frame. अब आपने जब भी देखा होगा, आप किसी भी ब्राउजर पे किसी भी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो उसमें frame का बहुत ही बड़ा रोल होता है। अब नॉर्मल भाषा में, हमारी नॉर्मल लेमन लैंग्वेज में frame होता क्या है? Frame होता है हमारा किसी भी चीज़ की बाउंड्री, उसका साइज, उसके डायमेंशन। हमारी डिजिटल कंप्यूटिंग के अंदर, वेबसाइट्स के अंदर frame जो है बेसिकली एच टी एम एल page जो हमारा होता है उसके अंदर कंटेंट को डिस्प्ले करने में हेल्प करता है, independent H T M L page for display. अब ये बेसिकली होता है कि आपने देखा होगा, आप अगर किसी भी वेबसाइट को विजिट करते हैं और आप उस वेब पेज को जो है मिनिमाइज करते हैं, मैक्सिमाइज करते हैं या उसकी डायमेंशंस चेंज करते हैं, तो वो आपके पेज की नहीं, आपके जो भी विंडो है उसकी डायमेंशंस के अकॉर्डिंग जो है वो अपने डायमेंशंस को मैनेज कर लेता है। तो उसी चीज़ को जो है frame बोलते हैं। अब इसके बेसिकली बहुत सारे यहाँ पे एग्जांपल है, frame set colour, frame set source और frame सेट सोर्स के अंदर कुछ एच टी एम एल फाइल्स हैं। तो ये जो है बेसिकली आपका पूरा एक टैग कॉन्सेप्ट है जो कि यहाँ पे एच टी एम एल की फाइल के फॉर्म में सेव होता है। इसे हम बेसिकली frame बोलते हैं। Frame bursting कोड क्या होता है, हम computer system security की बात कर रहे हैं, हमने cookie की बात कर ली, हमने frame की बात कर ली, बट ऐसा इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड क्या है, ऐसा इन दोनों टॉपिक से क्या मिलता जुलता है कि ये जो है हमारा हैकिंग की टर्म में या फिर computer security टर्म्स की फॉर्म में आता है। तो इसके लिए आता है हमारा frame bursting कोडिंग। अब frame bursting कोडिंग क्या करती है, ये बेसिकली आपका क्लिक जैक प्रोसेस होता है जो कि अटैकर को अलाउ करता है कि वो क्या करे, यूज़र्स का जो भी डेटा है, यूज़र्स की जो भी ट्रिक हमारे वेब ब्राउज़र के अंदर सेव है, उनको यूज़र क्लिक करे और उनकी हेल्प से जो है वो हमारे हैकिंग या फिर जो भी हमारे लॉगिन क्रेडेंशियल्स है, जो भी हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, उनको अटैकर या फिर हैकर स्टील कर सके विदाउट देयर कंसेंट। ये बेसिकली आपका क्लिक जैक प्रोसेस है। आपको आपकी वेबसाइट्स के अंदर कुछ ऐसे बटन्स मिलेंगे, कुछ ऐसे पॉपअप्स, कुछ ऐसे लिंक्स मिलेंगे जिनको जो है आप क्लिक करेंगे, बिकॉज वो लिंक्स ऐसे अट्रैक्टिव होते हैं कि आप बिना क्लिक करे रह ही नहीं सकते, और अगर आप उन क्लिक को नहीं करेंगे तो आप सेफ है। बट अगर आप अननोन लिंक्स को, अननोन बटन्स को क्लिक करते हैं किसी भी वेबसाइट के अंदर, तो आपको पता भी नहीं चलेगा, आपके कंसेंट में वो, आपके नॉलेज में वो चीज़ होगी नहीं कि आपका डेटा जो है स्टील हो चुका है by just clicking a simple button और just clicking a simple link. और अगर इसको मैं लेमन लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूँ, एलेबरेट करूँ, तो बेसिकली frame bursting कोडिंग जो है सिंपल वे होता है जिसके अंदर जो है अटैकर जो है आपकी एप्लीकेशंस के अंदर, आपकी वेबसाइट के अंदर अपना कोड कुछ बटन्स की फॉर्म में, कुछ frame की फॉर्म में जो है एम्बेड कर देता है, जिसके बाद अगर यूज़र उस बटन पे, उस frame पे, उस लिंक पे क्लिक करता है तो उसके बाद जो उनका डेटा है वो वहाँ से स्टील होना स्टार्ट हो जाता है। अब आप सोच रहे होंगे सिंपली इस बटन को क्लिक करने से जो है हमारा डेटा कैसे स्टील हो सकता है, तो इसका एक एग्जांपल है। जब भी आप जीमेल के अंदर क्लिक करते हैं डिलीट माय अकाउंट और आपका अकाउंट जो है डिलीट नहीं होता होगा, आपने बहुत बार देखा होगा, तो उसके अंदर क्या होता है, यही जो है अटैकर जो है अपना कोड जो है एम्बेड कर देते हैं अपने बटन्स की फॉर्म में, जिसके बाद यूज़र बार बार क्लिक करता रहता है delete my account, delete my account from Gmail, delete my account from Google, but actually में यूज़र का डेटा जो है वो स्टील हो रहा होता है और उसका अकाउंट एक्चुअल में डिलीट नहीं होता, बिकॉज वो कोई भी थर्ड पार्टी ऐप या फिर कोई भी अटैकर उस चीज़ को कंट्रोल कर रहा होता है। और ये जो पूरी टेक्निक है frame बस्ट कोडिंग की अटैकर्स के लिए, ये बेसिकली frame की फॉर्म में ऑपरेट होती है, इसीलिए इस टॉपिक का नाम जो है frame bursting टेक्निक रखा गया है। ये जो है अटैकिंग की फॉर्म में जो है एक ऐसा टॉपिक है अटैकर्स के लिए जिसके अंदर जो है वो simply click and bit process से जो है यूजर का पूरा डेटा स्टील कर सकते हैं। Thank you.